हेलो गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे सीट अलॉटमेंट कंडीशन, क्योंकि आपका CGPAT के जो आपका फर्स्ट Counselling का जो आपका कंप्लीट होना था प्रोसेस, वो आज आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा रात को 12 बजे से एक मिनट पहले। उसके बाद का जो प्रोसेस होना है वो आपको मैंने बता दिया था। अब यहाँ पे कंडीशन क्या क्या बनता है, किनको सीट मिल सकता है और किनको सीट नहीं मिल सकता है, वो सारे डिटेल को यहाँ पे हम सर्च करेंगे और यहाँ पे हम बात करेंगे। पहला यहाँ पे पॉइंट है जिनको गवर्नमेंट कॉलेज मिला हुआ है या जिनको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए। दूसरा यहाँ पे पॉइंट है जिनको प्राइवेट कॉलेज मिला हुआ है। दूसरा यहाँ पे पॉइंट है आपका प्राइवेट कॉलेज, ठीक है। प्राइवेट कॉलेज क्या है, जिनको प्राइवेट कॉलेज अलॉट हुआ है वो यहाँ पे फ्लॉट का ऑप्शन चूज़ किए हैं, और जिनको गवर्नमेंट भी अलॉट हुआ है बट वो क्या है, इंटरेस्टेड नहीं है अपने उस गवर्नमेंट कॉलेज में, वो दूसरा गवर्नमेंट कॉलेज लेना चाहते हैं, तो उन्होंने भी यहाँ पे फ्लॉट का ऑप्शन चूज़ किया हुआ है। अब यहाँ पे बात करते हैं वेटिंग वाले। वेटिंग वाले जिनका रैंक है, मतलब आप इसको बोल सकते हैं जिनको सीट अलॉट नहीं हुआ है, कोई भी सीट नहीं मिला, ना प्राइवेट मिला ना गवर्नमेंट मिला, ये सबको आप वेटिंग वाले बोल सकते हैं, क्योंकि इन सब डायरेक्ट इनका जो फॉर्म है सेकंड Counselling में चल गया है। अब यहाँ पे आप समझिए कि सत्रह हज़ार से अट्ठारह हज़ार टोटल फॉर्म यहाँ पे गिरे हैं, लेकिन सीट आपका केवल तीन हज़ार के अंदर है, मतलब आपका छब्बीस सौ छिहत्तर टोटल जो सीट बताया गया था मीडिया न्यूज़ में, और आपने पीडीएफ भी देखा हुआ है, तो यहाँ पे टोटल इतने सीट है। तो एक बात आप यहाँ पे क्लियर कर लीजिए कि आपका छब्बीस सौ छिहत्तर लोगों का ही सीट यहाँ पे होगा, चाहे आपका मैनेजमेंट कोटा हो जाए, चाहे आपका मॉपअप राउंड हो जाए, उन सभी में केवल इतनी बच्चों को यहाँ पे सीट मिल पाएगा। बाकी जो बच्चे हैं उनको अपना प्लान भी तैयार करना पड़ेगा कि वो आगे किस फील्ड में जाना चाहते हैं, क्योंकि अगर आप अभी सोचेंगे या मेरे वीडियो को डिसलाइक करेंगे तो इससे आपका बेनिफिट नहीं होगा, मेरा बस एक वीडियो ख़राब होगा। बट यहाँ पे आपका लाइफ, आपका करियर का यहाँ पे सवाल है कि आपका सत्रह से अठारह हज़ार जो बच्चे हैं, इसमें से आप बोल सकते हैं अप्रॉक्सीमेट तीन हज़ार बच्चों को सीट मिलेगा। पंद्रह हज़ार बच्चों का यहाँ पे कुछ नहीं होगा। IGKV के रूल रेगुलेशन जो आपका एडमिशन है यहाँ पे उनका कुछ नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो सीटें हैं वो बहुत ही कम सीट है, इसलिए यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि कितने नंबर ऑफ फॉर्म है और कितने नंबर ऑफ यहाँ पे सीटें हैं। तो आपको अपना प्लान भी तैयार करना होगा। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि कैसे यहाँ पे जो आपका सेकेंड Counselling है वहाँ पे सीट कैसे खाली रहेगा, ठीक है। क्योंकि अभी जो छब्बीस सौ छिहत्तर सीटें जो बताई गई थी इन सभी को अलॉटमेंट हो गया था, ठीक है। और 10 तारीख से इनका जो आपका प्रोसेस था वो आपका चालू हो गया था, और आपका एडमिशन का आज का जो आपका प्रोसेस है आज आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा फर्स्ट Counselling का। तो यहाँ पे टोटल सभी को यहाँ पे सीट तो अलॉट कर दिया गया है। अब बात करते हैं तो सेकंड Counselling में कौन सा सीट का Counselling होगा, मतलब यहाँ पे किस सीट पर कितने नंबर ऑफ सीट पे यहाँ पे Counselling होगा। टोटल छब्बीस सौ छिहत्तर पे तो नहीं होगा। तो यहाँ पे जो कंडीशन बनता है वो आप एक बार और समझ लीजिए। तो समझिए यहाँ पे टोटल यहाँ पे छब्बीस सौ सीट बताया गया है बीएससी और बीटेक दोनों को मिला करके। अब यहाँ पे आप समझिए कि इनमें आपका सेकेंड Counselling किसका जाएगा। तो जो बच्चे आज तक में एडमिशन नहीं लिए होंगे, चाहे वो आपका गवर्नमेंट कॉलेज हो, चाहे वो आपका प्राइवेट कॉलेज हो, इन दोनों कॉलेज में जितने सीटों पर आज प्रवेश नहीं हुआ होगा वही सीट कल आपका रिक्त घोषित होगा, वही सीट आपका बताया जाएगा कि रायपुर के कॉलेज में, जगदलपुर के कॉलेज में, बिलासपुर के, अंबिकापुर के या जहाँ के भी कॉलेज में कितने सीटों पर प्रवेश नहीं हुआ। मतलब बच्चा वहाँ पे क्या किया, एडमिशन ही नहीं लिया, वो पेमेंट ही नहीं किया। तो वो आपका प्राइवेट का भी हो सकता है कॉलेज और गवर्नमेंट का भी हो सकता है। तो वो जो कॉलेज का लिस्ट आएगा उससे यहाँ पे क्लियर होगा कि कितना सीट बचा है। और जो वो सीट बचेगा, मान लो छब्बीस सौ छिहत्तर है, मान लो छः सौ सीट ही आया, 600 सीट पर प्रवेश नहीं हुआ आज तक, 600 सीट यहाँ पे स्टूडेंट ने छोड़ दिया, तो यहाँ पे क्या होगा आपका केवल 600 सीटों पर ही सेकेंड राउंड का Counselling होगा, टोटल छब्बीस सौ छिहत्तर सीटों पर नहीं होगा। ये आप ध्यान रखिएगा। जो आज यहाँ पे जितना सीट आज कंफर्म हो गया होगा वो सीट आपका पैक हो चुका, उस सीट पर कोई Counselling, कोई हस्तक्षेप नहीं होगा, ठीक है। जो सीट बचा होगा केवल उसी सीट पर यहाँ पे सेकेंड Counselling होगा। अब यहाँ पे कैसे सीट बच सकता है, तो यहाँ पे चार पॉइंट आपको मैंने दिया हुआ है, मैं आपको इसको समझा देता हूँ। एक बच्चा जो मैथ का पढ़ा हुआ है वो बीएससी में भी फॉर्म डाल सकता था और बीटेक में भी डाल सकता था, ठीक है। लेकिन इसको चूज़ कोई एक ऑप्शन करना है, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे इंस्टाग्राम में कमेंट आए हुए थे, यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में कमेंट आए थे कि सर मेरा दोनों जगह हो गया, मैं किसको चूज़ करूँ। तो यहाँ पर उनके लिए क्या है कि वो कोई एक सीट को छोड़ेंगे, या तो बीएससी का छोड़ेंगे या तो बीटेक का छोड़ेंगे। तो जो भी वो एक सीट छोड़ते हैं वो एक सीट जो बचेगा वो आपका सेकेंड Counselling में जाएगा, वो सीट वो सीट आपका खाली होगा और वही सीट आपका सेकेंड Counselling में जाएगा। अब यहाँ पे दूसरा नंबर पॉइंट है, आईसीएआर का भी बहुत लोग वेट करते हैं क्योंकि वो डायरेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट की संस्था से प्रवेश लेना चाहते हैं। तो कुछ लोग क्या करते हैं, यहाँ पे फॉर्म तो डाले रहते हैं, उनको सीट अलॉटमेंट भी हो जाता है, लेकिन वो एडमिशन नहीं लेते, वो इसका वेट करते हैं, इसके द्वारा वो जाना चाहते हैं, ठीक है। तो ये जो सीट, इनका जो सीट एडमिशन नहीं हुआ है वो भी सीट यहाँ पे बचा होगा, ठीक है, और उसी का लिस्ट आएगा और यहाँ पे वही सीट पे आपका सेकेंड Counselling होगा। थर्ड नंबर पॉइंट है आपका नीट का रिजल्ट। नीट का रिजल्ट कल आने वाला था लेकिन अब कल नहीं आएगा, ठीक है, अब आपका दो दिन बाद आना है यहाँ पे। तो नीट में भी बहुत लोग का क्या रहता है, रुचि रहता है, वो यहाँ पे जाना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे ये भी क्या करते हैं, IGKV का जो फॉर्म आता है बीएससी और बीटेक का, वो भी यहाँ पे वो फॉर्म को भर देते हैं, ठीक। तो यहाँ पे जो, तो यहाँ पे जो नीट वाले भी बच्चे हैं उनका भी यहाँ पे सीट क्या होता है, खाली रह जाता है और वो सीट आपका खाली होने के कारण वो सीट सेकेंड Counselling में चढ़ जाता है। अब बात करते हैं इंजीनियरिंग, फार्मेसी और नॉर्मल। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बीएससी और बीटेक में मैथ, साइंस, एग्रीकल्चर सब डाल सकते थे। तो मैथ और साइंस वालों का यहाँ पे क्या था कि वो इंजीनियरिंग में भी डाल सकते थे, फार्मेसी भी डाल सकते थे और नॉर्मल वो अदर कोर्स भी वो कर सकते थे। तो कुछ बच्चे यहाँ पे इंजीनियरिंग का यहाँ पे आज यहाँ पे अलॉटमेंट सीट हो गया है, तो यहाँ पे हमारे पास मैसेज भी आया है कि सर मेरा बीटेक में भी हो गया था सर और यहाँ पे इंजीनियरिंग में भी हो गया है, तो क्या बेस्ट है? तो इनमें से कोई सीट एक यहाँ पे खाली इनके द्वारा भी किया जाएगा। इसी तरह फार्मेसी वाले कुछ फार्मेसी में चले जाएंगे छट करके, तो ये जो सीट आपका बचेगा वही सीट आपका सेकेंड Counselling में जाएगा और जितना सीट यहाँ पे बचेगा आपका जितना रैंक है आपको सीट मिलने का चांसेस यहाँ पे बढ़ जाएगा। तो आप यहाँ पे समझ गए होंगे कि छब्बीस सौ छिहत्तर सीटों पर यहाँ पे अब सेकेंड Counselling नहीं होगा। सेकेंड Counselling क्या होगा, ये जो चार ये जो ऑप्शन मैंने आपको बताया, इस ऑप्शन में जितने सीट बचेंगे, ठीक है, वही सीट पर आपका सेकेंड Counselling आपका यहाँ पे आएगा। तो यहाँ पे आपको पता चलेगा कल से कि कितने नंबर ऑफ सीट यहाँ पे किस किस कॉलेज में खाली हुए हैं। उसके बाद आप समझ पाएंगे। उसके बाद आपका रैंक जिस कॉलेज में फंसता है, आपका कैटेगरी रैंक, आपका ओवरऑल रैंक, आपका कृषक रैंक, आपका जो भी रैंक है, जिस कॉलेज में फंसता है, आपका जो कॉलेज आपने जो प्रेफरेंस दिया हुआ था उस कॉलेज के अकॉर्डिंग आपको क्या होगा, सीट अलॉटमेंट होगा। लेकिन आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा, मैं आपको प्लान बी लेकर के चलने को बोल रहा हूँ, क्योंकि आप समझ सकते हैं सत्रह से अट्ठारह हज़ार टोटल फॉर्म यहाँ पे गिरा हुआ है। मैं आपको अप्रॉक्सीमेट बता रहा हूँ, आप IGKV के साइट से करेक्ट डेटा ले सकते हैं। मैं आपको मैं आपको लगभग बता रहा हूँ कि सत्रह से अठारह हज़ार फॉर्म यहाँ पे गिरा है, लेकिन इसमें से अंदर तीन हज़ार बच्चों का ही केवल यहाँ पे प्रवेश अभी होना है। ये आपका दो हज़ार बीस इक्कीस के एडमिशन में जितना भी प्रोसेस यहाँ पे होना है, मॉपअप राउंड सभी को ले करके, ठीक है। तो बाकी जो बच्चे आपका पंद्रह हज़ार समथिंग जो बचेंगे उन बच्चों का क्या होगा, तो उनको यहाँ पे प्लान बी लेकर के चलना होगा। प्लान बी मतलब क्या, या तो आपका इंजीनियरिंग में चले जा सकते हैं, या तो वो फार्मेसी में जा सकते हैं, या तो वो नर्सिंग में जा सकते हैं, वो किसी और अदर फील्ड में वो जा सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूँ कि यहाँ पे पंद्रह हज़ार बच्चों को क्या होगा, सीट अलॉटमेंट नहीं होगा, क्योंकि सीट ही यहाँ पे कम है। तो आप एक बार अपने हिसाब से आप एक बार सोचिए इस वीडियो को देखने के बाद कि मैंने जितना भी चीज़ें आपको बताया, क्या वो वाकई, क्या वो एक्चुअल में जो आपका ग्राउंड लेवल पे जो चल रहा है एडमिशन का प्रोसेस उस पर वो खरा उतरता है। और अगर है ऐसा तो आप अपने लिए सोचिए कि आपका अगर नहीं होता है तो आपको प्लान बी क्या करना है, मतलब अब आपको क्या करना होगा अगर यहाँ पे आपका एडमिशन नहीं हो पाया, आपको सीट अगर नहीं हो पाया, तब आपको क्या करना होगा, ये आप एक बार ज़रूर प्लान भी अपने लिए रखें, क्योंकि यहाँ पे आपका करियर, आपका लाइफ का सवाल है। बारहवीं पास होने के बाद बहुत सारी दिक्कतें यहाँ पे आती है करियर को चूज़ करने के लिए। तो बिल्कुल आप यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे आप अपने लिए एक डिसाइड करेंगे कि आपको किस फील्ड में अब आगे जाना है अगर IGKV में आपका एडमिशन नहीं हो पाया तो। वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम में आपका स्वागत है। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। तब तक जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।